इस टपकते हुए नल को देखिए क्या आपने कभी सोचा है कि अगर एक सेकंड में पानी की दो बूंद गिरती है तो एक मिनिट में हम पानी की 120 बूंदों को खो देंगे इसका मतलब है कि हम लगभग 35 मिनिट में एक लीटर पानी खो देंगे हर बूंद है कीमती पानी बचाईए हेलो दोस्तों युक्ती राज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में आप सभी का स्वागत है यूट्यूब में पहली बार धड़ाकेदार बिजनस जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करके महीने में लाखों रुपए कमा सकते हो ये बिजनस करके आप आपके घर का बिजली की और पानी की बचत होती है ये सबसे बेस्ट बिजनस है क्योंकि ये business इसलिए सबसे best है ये जो product है ये हर घर की जरूरत है क्योंकि ये product लगाने के बाद आपके घर में आपको कभी भी उठने की जरूरत नहीं है क्योंकि जब भी टंकी खाली हो जाएगी ये खुदी टंकी पानी भरेगी और भरने के बाद खुदी बंद करेगी एक्जाम्पल के तौर पे आप कभी खुद भूल भी गई से बंद करना आपने टॉप का बटन दबा दिया तो खुदी मशीन बंद करेगी ये बहुत अच्छी मशीन है और हर घर की ज़रुवत है ये मशीन आपको मात्र 1100 रुपे की पड़ती है और अगर आप फ्रेंचाइजी लेते हैं तो डिलिवी चार्जेस एंड एग्रिमेंट का खर्चा कमपनी करेगी ये बहुत पर गणापनी की पूरी समस्या दूर हो जाएगी ये ये इस धरा इसे काम करता है जैसे भे आपका टंकी खाली हो जाती है अटो मोड पर डालने के बाद और खुदी बरेगी और खुदी बंद हो जाएगी या खुद परस्नल पानी यूज करना सा होगे तो उसमें वह भी ऑप्शन रहता है कि यह आता है कि टॉप और स्टॉप तो आप उसे चालू कर सकते हैं भगवां के पानी यूज के लिए पानी भरने के लिए और कुद ही बन कर सकते हैं और बहुत ज्यक्त पर एसे होता है कि जैसे भी टंकी खाली होता है कि जीसे फिर अख्या लग फ़से लगाया रहता है वह यह का बेन्ज हा कि अथा आप हे और कि फॉल्साब धर तक रहता तो यहां कि यह अःसा प्लाइन यह बागाने के तूरिया के लिए नहैं चाल् i.प एर आउस, लाउंज, जहां पर आपको लगाना है, आप वहां पर लगा सकते हैं, इसकी जो इन्वेस्टमेंट है, इसमें उनों पुपूरे भारत भर में एक डिस्टिक में एकी क्लाइन को फ्रेंचेसी देगें, और उसमें आप सबसे अच्छा इंकम कमा सकते हैं, तिकि इस और एग्लिमेंट के टासब हमारे कमपनी का होगा, और उसकी जो एमार्पी है, यह है तीन हजार रुपिया, यह सबसे बैस बिजनेस है, बहारत में चलने वाला बिजनेस है, और इसमें डिमांगें में दिन इसकी दिमांद बढ़ने वाली है, तो आप में आपको इस दिव इसको मैं अभी खोलती हूँ, इस तरह से पैकिंग होती है, इसे मतब खोल लेती हूँ, इस सबसे अपको इसे ओपन करना है, और हम लोग इस दो सेफ्टी बहचते हैं कि कहा सभी टावलिंग में आए, यह आपको पीट पोस से आया किसी भी इसे टावलिंग में आए नहीं ह करें और तंकी बंदने के बाद इसे बंद कर सकते हैं जाएगा ठीक हाँ और इसमें आपको सीज पूरे वीडियो को हम दिखाए खे पूरा जो डिवाईस ही किस तरह से काम करता है कि में करते हो डिवाईस है इसमें आएगा आपको ये तीन संसार आते हैं ये है black ये है green और ये है yellow ठीक है इसके साथ आपको आएगा warranty card ये इसका एक साल का replacement warranty है कोई भी problem आएँ आपको तो piece to piece आपको इसमें written मिलेगा और इसका ये manual card है ठीक है और इसके साथ आपको आएगा ये चार स्कुरू आएगा इस तरह से crew आएगा और इसके साथ आपको ये डिवाज के आप wiring जो फिटिंग कर दें तो इससे आप connect कर सकते हैं ठीक है इस तरह से है ये और ये सबसे best business है ब्रेंड जल्दि जो इसकी booking शुरू कीजे और हम लोग एक बिसित में एक लोगों फैंट्रेस से देने वाले हैं और जन्दि से इसके शुरूआग कीजे अपि हम आगे के वीडियो में बताएगे कि प्स तरह से आपको ये जो है इसका ये लाई वीडियो करके दिखागे किस तरह से प्रोडक्ट काम करता है जो टेंक एक वाला इंडिकेटर पानी एकदम कम होने के बाद में लगेगा Power on मतलब आपका power चालु है मोटर on मतलब आपका motor चालु है यह तौपर चीज ये दबाने के बाद में motor चालु हो जाएगा और तंकी बरने के बाद में बंड होगा या तो आप manually इसे तौप करके भी बंड कर सकते है उसके बाद में ये मेन सुज है ये आटोप पर रखेंगे तो आपका मोटर आटोमेटिकली जैसे भी तंकी बरगा बन कर देगा सिस्टम और जैसे भी तंकी खाली होंगी आपका मोटर चाली हो जाएगा ये बीस्ट में अगर रहता है तो बंड है अटलब आप पोजिशन है और बापास पर अगर आप रखेंगे तो मोटर आपका चाली हो जाएगा चाली होने के बाग में आपको बंड करना पड़ेगा तब आपको तॉप आपको अप्स्टन बता था हूँ जैसे कि तॉप आपका सुष अगर दबा तो ये देख्थिए मोटर चाली हो जाएगा तो आपका सुष दबाते समय ये आटो मोड पर होना चाहिए और बाद में आप तॉप आपका सुष दबाईए देख्थिए मोटर चाली होगा और जैसे भी तंका बंग जाएगा आपका मोटर आटोमेटिकली बंड हो जाएगा ट्रिकर यह होगा अब मैं आपको बार पास मोड का समझाता हूँ बार पास मोड का समझान पर बना है आपको दिखाने के लिए उसमें cooler का motor डाला हुआ है तो उपर की टंकी है उसमें sensor लगे यह नीचे का आप बोल वल पकड़ के चलिए या तो आपका जो ground tank रहता है वो ground tank पकड़ के चलिए ठीक है तो इसे बाद में यहां से जो connection दिया है तो single press connection है आप single press वाला कोई भी दो ESP तक का motor आप उसे जोर चक अब यह जब product से copy बढ़िया हर घर को इसके जब रहता है देखिए यह motor चालिए होगा अपने आपी और जैसे भी tank की बर जाएगा यह motor अपने आप बंड हो जाएगा अब यह auto mode पर है और इसमे motor चालिए यह देखिए जैसे भी tank की बर जाएगा अपने आप बंड हो जाएगा अब जैसे भी यह tank की एम्टी हो जाएगा दो बागाश मोटर चालिए होगी ठीक है अभी हम इंतजार करते इसको एम्टी हो ने का यह देखिए से दोश्तों इसकी कापी मार्केट में डिमांड है और ज्यादा महँगा भी नहीं है सब कुछ देटेल आपको हमारा वेब्सेक्ट मिल जाएगी कुछ भी अगर इसमें आपको साहता चाहिए तो आप हमें हेल्प ले ते कॉल करकर अब यह ताकी जैसे भी खाली हो जाएगा तो वन्टर मोटर चालू कर दोगा सिस्टम अब इसका जो टेक्निकल इट्राल्स मतलग उसको पानिके तंकी मत ऐसे फीड करना है ताकी खाली होगा पूवे तर्वी तर्वरा चाली जाड़ी होगा थिक अभी तो यह आपके समझ में आगा थिक अभी मैं आपको दुसरा ओक्षन इसमें से बताता हूँ जैसे मानके चलिए अभी आपका यह स्विच बंद है थिक अभी आपको खुद चालू करना है आप खुद इस बटं को दबाईए दोको मोटर चाले होगा और इसके बाद आपको खुद बंद करना पड़ेगा देखिए मैंने बंद कर दिया है उससे ठीक है अब मैं उसको थोड़ा सा खाली करता हूँ अब अगर आपको कभी बीच में पानी के जवर्वत गिरती है तो आप उसे बहापास मोड से माध्यम से चालू कर सकते हैं बहापास मोड पे मशिन चालू हो जागा आपको खुद बंद करना पड़ेगा ने तो तंकी आपका ओर फ्लो हो जागा और तॉप अप मोड पे अब आपको कर सकते हैं जर्शे माधी तॉप अब बटन दबाता हो तॉप बटन दबान के लिए आटो मोड पे होना चाहिए अब याप प बटन दबाई मोटर चालू हो गे जर्शे भी भर जाया कि बंद हो चाल गया जोको तेंकी फूल होगे मतलब मोटर बंद होगा इद कापी बढ़िया डिवाइस दोस्तों अलाइस थार, बाले शोस्तों गाइस दोस्तों इंतेक्त… सब्सक्क्राइस झाल झाल